Hi guys, once again, welcome back to my channel. Guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी मैंने किस तरह से अपने simple से दिखने वाले blouse को stylish look दिया with the help of pom pom और इसी तरह से आप भी अपने किसी भी simple से blouse को बहुती stylish और elegant look दे सकते हैं. तो चलिए, अब मैं दिखाते हूँ किस तरह से आपको ये pom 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 लगाने हैं और किस तरह से आप अपने blouse का look change कर सकते हैं. Beauty and Creativity चैनल को subscribe करने के लिए subscribe button क्लिक करें और latest videos के notification पाने के लिए bell icon को क्लिक करें और ये एकदम free है. So guys ये है मेरा blouse जो मैंने back hook में हैं एकदम close blouse है और front इसमें boat neck थी. पहले इसमें pom pom नहीं लगाया हुआ था पर इसमें pom pom बन चुका है जो मैंने इसमें पूरा लगा लिया था तो मुझे idea है कि इस पर भी चलो video बनाती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से मैंने अपने blouse का look एकदम से change कर दिया है. तो यह back side में जो उपर वाली string edge जिस side में अंदर hook लगे हुए हैं उधर पे मैं pom pom लगाऊंगी और मैंने pom pom लिये हैं different color के. सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि यह मुझे pom pom मिले कहां से. एक्चली जो clothes की या फिर जहां पे हमें लटकन वगेरा मिलती हैं ऐसी वाली shop से एक पूरी यह off white color की lace थी. तो इस lace को मैंने पूरा एक मीटर खरीदा यह मुझे I think 20 रूपीस पर मीटर विली और उसको मैंने half क्यूंकि मुझे half orange color के चाहिए थे और half off white color के. तो off white मैंने half ऐसी रखी लड़ी half meter और half meter को मैंने orange dye करा लिया. अगर हम different color के pom poms लगाते हैं तो वो ज़्यादा दिखते हैं अगर मैं off white पे off white ही pom poms लगा दूँगी तो वो ज़्यादा visible भी नहीं होंगे और वो वाला look भी नहीं मिलेगा. जो front orange part है उस पे मैंने off white pom poms लगाए हैं और back side में मैं ये orange color के लगा रही हूँ. सबसे पहले pom poms लगाने के लिए आप उस lace में से pom poms को cut कर लीजे जितने भी आपको चाहिए. सबसे पहले pom poms लगाने के लिए आपको लेनी है needle और thread उसी color का जिस color के हो pom poms. उसके बाद needle में आप thread डालिए और उसको double करके उसमें gant लगा लेजे. गant लगाने के बाद जो भी extra thread बचेगा उसको cut कर लीजेगा. अब सबसे पहले में उपर की side वाला pom poms लगा रही हूँ. सबसे पहले में उपर वाला pom poms लगा रही हूँ. पॉम-pom लगाने के लिए मैं इस तरह से उसको लगाऊंगी. यह जो orange color का thread है वो back side में नहीं दिखे. जिस तरह से front वाले pom poms का दिख रहा था. क्योंकि इसमें hook हैं और hook के साथ यह अच्छा नहीं लगेगा. और उसमें hook के उपर से भी यह thread जा सकता है. तो फिर hook ठीक से बंद भी नहीं हो पाएगा. गाइस अगर यह इस तरह की lace मुझे online दिख जाती है तो उसका link मैं आपको description box में दे दूँगी. Otherwise आप आपके आसपास जो भी lace की shop हो वहाँ पे जाके पूछ सकते हैं. तो यह lace आती है. पॉम पॉम तो मुझे नहीं मिले तो वो off white कलर की lace मिल गई थी और जो भी कलर में आपको requirement हो आप dye करा सकते हैं. उपर वाला पॉम पॉम लगाने के बाद मैं सबसे नीचे वाला पॉम पॉम लगाऊंगी क्योंकि उसके बाद मुझे idea हो जाएगा कि मुझे उस बीच में कितने पॉम पॉम चाहिए. जब नीचे वाला pom pom अची तरह से लग जाएगा तो मैं सारे जो बचे हुए pom pom हैं उसको इस तरह से रखके distance चेक कर लूँगी आप चाहें तो इन्हें mark भी कर सकते हैं मैंने mark नहीं किया मैं ऐसी ही idea से pom pom लगा रही हूँ distance देख लिया है मैंने तो जितना distance था उसके according मैंने pom pom लगाना start किया है आपका अगर कोई भी पुराना simple सा blouse हो और आप उसका look change करना चाहते हैं तो आप जिस color जो different color आपकी साड़ी में हो उस तरह से contrast में उसमें pom pom लगाके different look दे सकते हैं आप दूसरे style से भी pom pom लगा सकते हैं back side में जो भी आपका neck का style हो उस तरह से कुछ भी different look दे के अपना pom pom लगा सकते हैं या फिर आपके पास कोई simple सा top हो या फिर कोई simple plain कुरती हो कुर्टी पे भी आप पॉम पॉम लगा सकते हैं तो उससे एक तो पॉम पॉम बहुत जादा ट्रेंड में है और बहुत ही डिफरेंट और स्टाइलिश लूप मल जाता है किसी भी ड्रेस को जिस तरह से आप इस ब्लाउज में देखेंगे कि यह पॉम पॉम लगने से पहले कि सिंपल दिख रहा था और पॉम पॉम लगने के बाद एक्दम ही चेंच लग रहा है और बहुत ही अच्छा स्टाइलिश लूप दे रहा है मैं फ्रेंट लूप आपको सिंपल पॉम पॉम से पहले दिखानी पाए क्योंकि यह जो फ्रेंट साइड के मैंने पॉम पॉम लगा लिये थे उसके बाद मैंने सोचा कि चलो इस पर भी मैं वीडियो बनाती हूँ पर आप इमेजिन कर सकते हैं कि जब वो पॉम पॉम नहीं थे तो बहुत ज़्यादा सिंपल लग रहा था ब्लाउस जिस तरह से बैक साइड में कुछ भी नहीं था तो बहुत प्लेन प्लेन सा अच्छा नहीं लग रहा था बिल्कुल पॉम पॉम लगने के बाद आप पॉम पॉम लगा सकते हैं चारों तो आप उसके नेक के चारों तरफ इस तरह से लगा सकते हैं और आफ यह सोच रहे हैं कि आपको यह सब करने के लिए स्टिचिंग की नौलिज होना चाहिए उसकी कोई दूरत दूरत नहीं है मुझे भी stitching की कोई जादा knowledge नहीं है stitching तो मुझे आती ही नहीं है तो इस तरह से आप easily कोई भी needle तो कोई भी चला सकता है और जब pom pom stitch हो जाएगा उसमें जिस तरह से मैं इसमें gart लगा रही हैं उस तरह से thread को ले जाके उसमें दो बार gart लगा दीजेगा अगर otherwise pom pom खुल भी सकता है और ये gart लगाने के बाद thread को scissors की help से पिल्कुल end point से काटिएगा क्योंकि अगर thread दिखेगा तो वो neat नहीं लगेगा और पिल्कुल अच्छा नहीं दिखाएदेगा इसी तरह से मैं बाकी के लिए colors यूज होते हैं उसकी help से mark कर सकते हैं वो दुलाई होने से अच्छी तरह से निकल भी जाएगा उनका spot भी रहेगा इसी तरह से जब आफ फ्रेंट साइड में जैसे लगाएं तो आप पे भी आप पहले बैटर हो की mark कर लीजे और उसके बाद पॉम-पॉम लगाएं वरना अगर उसमें थोड़ा बहुत भी कम जादा distance होगा तो वो एक्टम finishing अच्छी नहीं लगेगी और नीट नहीं लगेगा so अब मेरे पॉम-पॉम लगना complete होने वाले हैं और मेरा blouse होने वाला है ready so this is the final look I hope ये आपको अच्छा लगा हो कितना अच्छा दिख रहा है ये पॉम-पॉम के बिना आप imagine कर सकते हैं कितना ज़्यादा simple था और बहुत ही simple दिख रहा था बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था especially front neck जो ये है orange पे जो off-white पॉम-पॉम लगने हैं मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो आपको enjoy किया हो आपने और आपको भी कुछ idea आया हो अपनी किसी dress या blouse में कुछ changes करने के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग ये तो फटा-फट से like कर दीजे अपने friends के साथ share कर लिजे मेरे channel को अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया subscribe करने के साथ साथ bell icon को press कर दीजे वरना आपको notification नहीं मिल पाएगा अगर आप bell icon को press करते हैं तो आपको मेरी हर एक वीडियो को notification मिल जाया करेगा guys फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye check care